Hi friends, welcome to easy life with Sangeeta. पराठे तो हम सभी अपने घर में बनाते हैं, लेकिन इस तरह से गेहूं के आटे का liquid dough बनाकर इस तरह के टेस्टी गार्लिक पराठे आपने पहले कभी नहीं बनाए होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ये बहुत ही टेस्टी Paratha recipe. यहाँ पर मैंने एक बाउल भरकर ये गेहूं का आटा लिया है। कोई भी कप, कटोरी, गिलास आपको सेट करना है, उसी से मेज़रमेंट लेना है। तो अब यहाँ पर इस आटे में मैंने डाल दिया है आधा चम्मच नमक। नमक को मिक्स कर देंगे इसमें और अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो जिस बर्तन से हमने आटा मेज़र किया है ना, उसी में हमें पानी लेना है। तो यहाँ पर मैंने एक बाउल भरकर पानी इसमें डाल दिया है। पानी को अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। अब मैंने इसे काफ़ी अच्छी तरीके से घोल लिया है और आटे में अब बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं हैं, लेकिन अभी ये काफ़ी गाढ़ा है। तो जिस बाउल से हमने आटा मेज़र किया था उसी में हम आधा बाउल भरकर पानी और ले लेते हैं। तो यहाँ पर ये मैंने पानी डाल दिया और लगभग टू टेबल स्पून पानी अभी बचा लिया है, जिसे हम बाद में ऐड करेंगे। पहले इसे मिक्स कर देते हैं अच्छी तरीके से। अब इसे मैंने काफ़ी अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है और जो बचा हुआ पानी है ना, वो भी हम इसमें डाल देंगे और इसे भी मिक्स कर लेते हैं। तो इस तरह मैंने ये एक बाउल भरकर गेहूं का आटा लिया था और डेढ़ बाउल भरकर पानी इसमें डाला। तो आपको यहाँ ध्यान रखना है, जिस बर्तन से आप गेहूं का आटा मेज़रमेंट कर रहे हैं उसी से आपको पानी भी मेज़रमेंट करना है। जितना आटा लेना है उसका डेढ़ गुना पानी डालना है। अब इसमें मैंने टेस्ट के लिए डाल दिया है बारीक कटा हुआ हरा धनिया और एक चम्मच भर के इसमें डाला है लहसुन। लहसुन को मैंने घिस के डाला है। एक चौथाई चम्मच मैंने डाल दी है चिली फ्लेक्स। सारी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। इस तरीके से ही हमारा Garlic Paratha बहुत ही टेस्टी बनेगा। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दें। अगर आप चिली फ्लेक्स नहीं डालना चाहते तो स्किप कर सकते हैं।
अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच ऑयल। आपको यहाँ सरसों का तेल यूज़ नहीं करना है, बाकी कोई भी ऑयल जो आप खाना पसंद करते हो वो डाल सकते हैं, या फिर आप बटर या घी भी डाल सकते हैं।
सारी चीज़ें मिक्स करने के बाद बैटर तैयार है। आपको इसकी कंसिस्टेंसी दिखा देती हूँ। ये देखिए, इस तरह का बैटर हमें रखना है। बहुत ज़्यादा पतला या बहुत ज़्यादा गाढ़ा बैटर नहीं बनाना है। सेम ऐसा ही बैटर हमें तैयार करना है। तो बस अब हम इससे पराठे बना लेते हैं। तो आपको इस तरह का कोई लैडल ले लेना है और इसे भर कर आपको लेना है और इसे आपको पैन में डालना है। तो यहाँ पर पैन मैंने पहले ही गर्म करने रख दिया था। अब ये एक लैडल भरकर मैंने बैटर पैन में डाल दिया है और बैटर डालते ही आपको इस तरीके से लैडल को इस बैटर के ऊपर घुमाना है। हल्के हाथों से घुमाएंगे, एकदम गोल गोल ये बनके तैयार हो जाएगा। अब इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर सेकने दें। ये देखिए, ऊपर से इसका कलर चेंज हो गया है, ऊपर से ये ड्राई हो गया है और जो साइड्स हैं ना वो भी ये अब छोड़ने लगेगा। ये देखिए, इसने ये जो साइड्स हैं ये छोड़ दिए हैं और ऊपर से सूख गया है, तो इसका मतलब नीचे से हल्का सा सिक चुका है और हम इसे पलट देंगे। अब पलटने के बाद दूसरी तरफ से भी थोड़ी देर इसे सिकने दें। अब यहाँ से भी मैं इसे पलट देती हूँ और ये देखिए इसके ऊपर ब्राउन ब्राउन स्पॉट आ गए हैं। तो बस अब मैं इसके ऊपर लगा रही हूँ घी। आप बटर, ऑयल जो भी खाना पसंद करते हैं वो इसके ऊपर लगा सकते हैं। थोड़ा सा घी लगाने के बाद मैंने इसे फिर से पलट दिया है और इस तरफ भी मैं इस पर घी लगा दूँगी।
और अब इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर ही हम सेकेंगे। बहुत ही सिंपल है इस तरह liquid dough से ये पराठे तैयार करना। और सबसे अच्छी बात यह है कि ये पराठे बहुत जल्दी बन जाते हैं, कम समय में ढेर सारे पराठे आप आसानी से बनाकर तैयार कर सकते हैं। अब आपको इस पराठे को दोनों ही तरफ से इस तरह दबा दबा कर सेक लेना है। इस तरह दबा दबा कर सेकने से पराठे फूल जाते हैं और बहुत ही बढ़िया ये सिक कर तैयार होते हैं। ये देखिए अब Paratha फूलने लगा है। ये पराठे खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। एक बार आप भी अपने घर पर इस तरह liquid dough से ये लहसुन Paratha बनाकर देखिएगा, सच मानिए बहुत ही टेस्टी बनते हैं और बनाना इन्हें बहुत ही आसान हो जाता है। पराठे को दोनों ही तरफ से इस तरह दबा दबा कर हमने सेक लिया है। Paratha अच्छी तरह दोनों तरफ से सेक चुका है, तो बस इसे हम निकाल लेते हैं। अब हम एक और Paratha बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ एक लैडल भरकर बैटर डाला है पैन में और हल्के हाथों से हम इसके ऊपर इस तरह ये लैडल घुमाएंगे। हमें यहाँ पर इसे बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है क्योंकि हम पराठे बना रहे हैं। और अब इसे हम सिकने देंगे। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम ही रखेंगे, हाई फ्लेम नहीं रखना है। और ये देखिए ये ऊपर से अब सूख गया है और इसने किनारे भी छोड़ दिए हैं। तो बस अब हम इसे पलट देते हैं। और ये देखिए हल्के हल्के से स्पॉट आ चुके हैं इसके ऊपर। अब दूसरी तरफ से भी थोड़ा सा सिकने दें और जब थोड़ा सा सिक जाए तो इसे पलट दें। और इस पराठे को हमें दबा दबा कर सेकना है ताकि इसे ये अच्छी तरह सिक कर तैयार हो और एकदम फूल जाए। पराठे को दोनों ही तरफ से थोड़ा थोड़ा सा मैंने सेक लिया है और अब मैं इसके ऊपर लगा रही हूँ घी। बहुत ज़्यादा घी नहीं लगाना है, थोड़ा सा ही घी लगाना है। और अब मैं इसे पलट कर दूसरी तरफ भी इसके ऊपर घी लगाऊंगी। तो ये Paratha मैंने पलट दिया। ये देखिए बहुत ही बढ़िया सिक कर तैयार हो रहा है ये। और यहाँ पर मैंने इसके ऊपर लगा दिया हल्का सा घी। अब हमें पराठे को इस तरह दबा दबा कर सेकना है। इस तरह Paratha बहुत ही अच्छा सिकता है और खाने में बहुत अच्छा लगता है। दोनों ही तरफ से अलट पलट कर हम ऐसे ही सेक कर इसे तैयार करेंगे। ये देखिए Paratha दोनों ही तरफ से बहुत ही अच्छी तरीके से सिक चुका है। टेस्टी Paratha हो चुका है तैयार। तो बस आपको इसे फिर से पलट कर दिखा देती हूँ। और ये देखिए तो बस अब Paratha तैयार है, इसे हम निकाल लेते हैं। और इसी तरह सारे Garlic Paratha हमें बनाकर तैयार कर लेने हैं। ये पराठे बहुत ही सॉफ्ट होते हैं। ये देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ। इस तरह मैं आपको फोल्ड करके दिखा रही हूँ कितना सॉफ्ट Paratha है। ये देखिए मैंने पराठे को मुट्ठी में लेके दिखाया है और इसका रोल बनाकर भी दिखाती हूँ कि पराठे कितने ज़्यादा सॉफ्ट हैं। तो इस तरह के पराठे आप अपने घर में बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, सभी के लिए तैयार कर सकते हैं। घर में अगर कोई मेहमान आए तो उन्हें आप इस तरह के पराठे खिलाइए, सब आपकी बेहद तारीफ़ करेंगे। वीडियो पसंद आई तो लाइक, कमेंट, शेयर करें। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।